किस्मी सोर मुनहक्यक दिफेरнос के बारे में दोनों के पीच के फर्क और उनों के ऋरदे बारे में और इनके फायदे में और इसे लोग का जीने लगता है कि कि उस यह यह कोई फ़र्क नहीं नहीं है पर ऐसा नहीं है इन दोनों के बीच बहुत ही ज़्यादा डिफ्रेंस है ये दोनों एक दूसरे से अलग है और इनके फायदे भी जो है वो एक दूसरे से अलग है तो आज की इस बीड़े में हम आपको इन दोनों के बीच के हंतर के बारे में बताएंगे इन दोनों के बीच क किसमिस का जो थोड़ा सा मीठाय होता है और और हलका साथ खटदों किसमिस भी तरह की होता है सबसे पहले कि इसमें भूं की कमी को दोर करता है अब दूर करने के लिए अगर आपके खुन की कमी हो जाए तो इसमें बहुत जादा लाब काम करता है चिसके बाद यह आपके दाइजेशन को है करता है और इसके साथ में बहुत ज्यादा करने में बहुत ही ज्यादा सब्सक्राइब करते हैं इसके सब्सक्राइब काम करता है तो और भी तरह का पाइदे मुनक्य, मुनक्य के बारे में आपको सबसे पहले यह बसा थे कि मुनक्काें वीज बनता है लिख यह आंगूर से जिसमें छोटे-छोटे बीजपाए जाते हैं नीए मुणकिह में चुर्टीघ सीट से यानरी की बीज उसमें होते हैं बीज पाया जाता है इसके बाद अगर इसकी सूद के बाद करें तो यह सिर्फ मीठा लगता है और इसमें बहुत ज्यादा पोशक्तत्वा पाय जाते है जैसे कि एसमें कैलसियम होता है मैंगनेशियम ह जाती है यह चिंग में हम बात करें गारे स्वास् तरव करने का मुनकाें बढहरे हुद में की कमी को respecto के लिए चरहिए गवर कम्स ये मりました आखों के लिए भी बहुत ज़दा मातर में होता इक ही लीए आखों से तो को दूर करने के लिए बहुत ज़दा फाइधे मन्दे लिए। इसे बाद में हुब पर पर पहसे हैं और को दूर करने का आःसे प्रे sympathetic काम करता है इसके बाद मैं भी मुणक्गा प्यूरिफाइचा है वुनको सब प्रोडर करने का काम करता है इसके बाद मुनक्गा आपके हाई ब्लॉट प्रेसर को कंड्रोल करने का करता है जिन लोगा बलॉट rağr रहता है उसके लिए बहुत जग्तव क्योंस और ये कम उकरता है जीनलोरा है और आप जानगे कि मुनक्का और किसमी जो है यह दोनों एक दूसरे से अलग है और इनके फाइदे जो है वह वह दूसरे से अलग है इसके बाद आपको बता दे हनको शिवन करने का सही तरीका क्या है तो आपको क्या करना होगा 10-15 मुनक का या पिर 10-15 किसमिस को एक गिलास पानी में रात में भीगो कर रख दे सुबह उटकर उस मुनक के को चबा-चबा कर खा ले और उस पानी को फेक नहीं वेस्ट मत कीजिए क्योंकि वो पानी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियर होता है तो आप उस पानी को भी अराम से पी सकते हैं जिससे की बहुत ज़्यादा फायदे मिलेगा और जिन लोगे चैनरे पर बार बार पिंपल्स मुआ से दाख दबे निकलते रहते हैं उन लोगों के लिए इनका पानी बहुत ज़्यादा फायदे मन्त है आप लगातार दो महीने कर लिए आपको फर्क देखने को मिलने लगेगा आपके चैनरे पर एक अलक्सी रोनक आने लगेगी तो फ्रेंड्स आज के इतना ही मिलते हैं और नेक्स वीडियो पसंद आतो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा